बैंक ने 4 महीने पहले ही बता दिया है क्या होने वाला है चाइना के साथ, और जो बताया है उसके बाद चाइना के लिए मुश्किलें और ज़्यादा खड़ी हो गई है। जानेंगे किस तरीके से धराशायी हो रहा है चाइना। तो वहीं दूसरी तरफ आखिरकार भारत के सेना प्रमुख अफ्रीका के एक छोटे से देश में पहुंच रहे हैं, तो चाइना के अंदर इतनी हड़कंप क्यों मच गई है कि तुरंत से विदेश मंत्रालय ने फैसला ले लिया है। जानेंगे ये कौन सा देश है और क्या है मामला, सेना प्रमुख के जाने से क्या हो जाएगा। जियोपॉलिटिक्स में धमाल मचा हुआ है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर आप एक मैप देख रहे हैं, ये मैप है अफ्रीका महादेश का, और अफ्रीका महादेश जिसको जाना ही जाता है सोना, चांदी, हीरा, यूरेनियम, प्लेटिनियम ऐसी धातुओं के भंडार के बारे में। दुनिया का 40 से 60% अलग अलग दुर्लभ खनिज अगर कहीं मिलते हैं तो वो इसी इलाके में मिलते हैं। लेकिन Tanzania का महत्व कुछ और है। Tanzania में बहुत ज़्यादा खनन का कार्य नहीं होता है। मिलता तो यहाँ भी सोना है, लेकिन वो सोना सिर्फ 3.2% इनकी इकोनॉमी में जुड़ता है। सबसे ज़्यादा काम Tanzania का होता है खेती में। लेकिन फिर भी भारत और चाइना यहाँ पर भिड़ रहे हैं। पहले आपको बता दें, अफ्रीका के इस देश के ऊपर चाइना ने खर्च करने के लिए किस तरीके से किया था। इसकी जो राष्ट्रपति हैं उनको हाथों हाथ लिया था, ऐसे दिखलाया था जैसे कि आप हमारे लिए कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जब वो उतरी थी तो उनके लिए रेड कारपेट बिछाया गया चाइना में और उन्हें तियानमेन के प्रसिद्ध हॉल में लाया गया। वहां पर इन्होंने साइन किया था MOU, और इस साइन में ये कहा था कि हम आपके देश में बहुत सारा निवेश करेंगे, और कुछ ऐसा ही हुआ भी। निवेश तो होने लगा, लेकिन निवेश के साथ साथ समस्याएं भी बढ़ी। अभी तक कहा जा रहा है, कई विशेषज्ञ मानते हैं कि सुलूह जो कि Tanzania की राष्ट्रपति हैं, उनको जो रेड कारपेट ट्रीटमेंट मिला था, उनकी सरकार की तरफ से Tanzania में मेगा प्रोजेक्ट्स में निवेश की बात की गई थी। इसके तहत 1.3 अरब डॉलर की कीमत वाले स्टेशन और 10 बिलियन डॉलर का बंदरगाह शामिल था। ये बनने में कई टूटी फूटी चीज़ें निकल कर सामने आई, पर फिर भी रिश्ते बने रहे। पर अचानक से चीज़ें बदलने लगी। चीज़ें कैसे बदलने लगी, इसका अंदाज़ा आप ऐसे लगाइए। जुलाई के महीने में विदेश मंत्री एस जयशंकर Tanzania के छोटे से टापू देश जंजीबार गए। अगर Tanzania के मैप को देखेंगे आप तो आपको ये छोटे छोटे टापू भी दिखेंगे और इन्हीं में से एक टापू है जंजीबार। जंजीबार बहुत खास है, इसलिए इस नाम को याद रखना आप। ये जंजीबार पहुंचते हैं, वहां पहुंचने के बाद डॉक्टर एस जयशंकर ने अपनी स्पीच में कहा कि देखो, हम किसी इकोनॉमिक फ़ायदे के लिहाज से नहीं आए हैं, हमें यहाँ कुछ फ़ायदा चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आर्टिकल। डॉक्टर एस जयशंकर के बाद अचानक से ऐलान हुआ कि सितंबर महीने में जाएंगे सेना प्रमुख, और जैसे ही चीन को इस बात की खबर लगी, अब चीन समझ लीजिए कि Tanzania के अंदर कितना दूर तक घुसा हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ के स्कूल इसने कई सारे खोल कर रखे हैं और इस स्कूल में क्या पढ़ाया जा रहा है, चाइनीज़ लैंग्वेज पढ़ाया जा रहा है। यहाँ चाइना के फेस्टिवल को ये सेलिब्रेट कर रहे हैं। Tanzania जैसे देश में भी चाइना अपने नीति को चला रहा है, ये साफ साफ दिख रहा है। वैसे आजकल Tanzania और भारत के संबंध बदल रहे हैं। क्यों बदल रहे हैं? बहुत तरह से बदल रहे हैं। एक आपने देखा होगा, ये दोनों यूट्यूबर भी Tanzania से हैं जो काफ़ी चर्चा में रहते हैं और भारतीय एम्बेसी के द्वारा इनको सम्मान भी दिया गया। Tanzania की तरफ भारत ने रुख किया और जैसे ही सेना प्रमुख के आने की खबर मिली, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, चाइना ने तुरंत Tanzania फोरम का आयोजन किया। चाइना Tanzania फोरम, जिसमें 100 चाइनीज कंपनी को कहा कि आप यहां आइए और यहां पर इन्वेस्टमेंट करिए। Tanzania को हर हाल में चाइना छोड़ना नहीं चाहता है। अब सेना प्रमुख यहां पहुंचे हैं तो कुछ मकसद से पहुंचे होंगे। सेना प्रमुख यहां रक्षा मंत्री से मिलेंगे, यहाँ मंत्री से मिलेंगे और राष्ट्रपति से मिलेंगे। इसके बाद कहा जा रहा है कि यहाँ डिफेंस एक्सपो लगाया जाएगा, जहां भारत अपने आकाश मिसाइल को बेचने की बात भी करेगा, ब्रह्मोस मिसाइल के लिए भी बात करेगा। तो क्या सिर्फ यही एक मुद्दा है? यहाँ से फायदा क्या है चाइना और भारत को? तो सबसे बड़ा फायदा है, स्क्रीन पर आप देखिए, जंजीबार जहाँ डॉक्टर एस जयशंकर गए थे उसकी लोकेशन कहाँ पर है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वो इलाका है हिंद महासागर का। अब आपको समझ में आ गया होगा, ये जो हिंद महासागर क्षेत्र है, इस हिंद महासागर क्षेत्र के छोटे बड़े टापुओं पर लगातार चाइना चाहता है कि कब्जा हो जाए। इस वक्त उसे सोने चांदी से भी ज़्यादा कीमती चीज़ लग रही है हिंद महासागर क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा मिलिट्री बेस बनाना। और चाइना के इसी मंसूबे को तोड़ने के लिए भारत के सेना प्रमुख भी यहां पहुंच रहे हैं। वैसे हाल फिलहाल में भारत चाइना का तोड़ निकालने के लिए हर दिशा में काम कर रहा है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो एक चीज़ है जो चाइना को साथ नहीं दे रही है और वो चीज़ है किस्मत। कहते हैं वो ये वही जो राम रची राखा, कुछ उसी तरीके का इस वक्त चाइना की इकोनॉमी के साथ हो रहा है। आजकल चाइना की इकोनॉमी की खबर जब दिख रही थी तो कहा जा रहा था कि फैक्ट्रियां अब स्टेबल हो रही हैं और सारी चीज़ें अब ठीक होने लगेंगी। पहली बात तो ये कि कई बार जब मीडिया में खबर आती है चाइना की तरफ से तो कुछ ऐसी खबर होती है जो जानबूझकर चाइना फैलाता है, ऐसा इसलिए कि उसका असर निवेशकों पर न पड़े। लेकिन अभी स्थिति सबसे ज़्यादा ख़राब अगर किसी ने कर दी है तो वो रियल इस्टेट सेक्टर ने की है। हमने हाल फिलहाल में आपको बताया है कि किस तरीके से एवरग्रांड को इन्होंने शेयर लिस्टिंग से ही बाहर कर दिया। बचाने के लिए एवरग्रांड के शेयर लगातार लुढ़क रहे थे, पर इन सब के बावजूद ये देखा जा रहा है कि पूरे एशिया में शेयर मार्केट में गिरावट है और इसके पीछे बड़ा गिरावट देखने को मिल रहा है चाइना से। अब इन सब के बीच में अभी भी एक प्रमाणित संस्था की जरूरत थी जो ये बताए कि चाइना का होने क्या वाला है। क्या चाइना बचा रहेगा, अपनी इकोनॉमी को बचाकर अचानक से निकल आएगा, या फिर चाइना के अंत की शुरुआत हो गई है। तो आपको बता दें, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख रहे हैं आप, मिंट की ये आर्टिकल है। वर्ल्ड बैंक ने पूरे ईस्ट एशिया को कहा है कि ये यहाँ की ग्रोथ रेट होने वाली है कम, और आपको बता दें इसमें उन्होंने चाइना के 2024 के जीडीपी का उल्लेख किया है और बोला है कि चाइना की स्थिति खराब होगी, अभी उसकी ग्रोथ डोमेस्टिक रेट पे 5% हो सकती है, लेकिन 2024 में 4.2 से 4.5% के बीच में रहेगी। 2024 का ऐलान स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, आर्टिकल अभी ही कर दिया गया है और ये चाइना के लिए सबसे बड़ा ड्रॉबैक है, क्योंकि इस ग्रोथ रेट को सुनने के बाद जल्दी फॉरेन निवेशक यहाँ पैसा लगाना नहीं चाहेंगे। हालांकि इन्होंने अपने रिपोर्ट में इस बात को भी साफ किया है कि फिर भी एशिया में कुछ देश ऐसे हैं जो बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो करेंगे। अब उस कुछ देश में स्वाभाविक तौर पर भारत का भी नाम आता है, वियतनाम का भी नाम आता है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।